हेलो जी कैसे हैं आप फ्रेंड्स आसा करती हूं बढ़ी आउंगे स्वास्त होंगे स्वागत्य आपका अज की वीडियो में फ्रेंड्स क्या होता था पहले पुराने जमाने में रानिया जो होती थी वो अपनी स्किन की देख बाल नेचुरल चीजों से करती थी हो्म रे मेड्स यूज़ करती थी जैसे ढुद हो गया शैर थो गया मिलतान्य वगारा इन चीजों से होउम होम रे मेड्स बनाकर लगाती थी अपनी स्किन पर और उनकी स्किन चमकदार और हेल्दी भी रहती थी मैं भी आपके लिए कुछ ऐसी Omramids लेकर आती रहती हूँ और आज जो मैं आपके लिए बहुत अच्छी Natural सी Omramids लेकर आई हूँ अगर आप इसका इस्तेमार regular करेंगे continue करेंगे तो आपके चेहरे की dullness, कालापन, दागदबे जहाएं रिंकल सब कतम हो जाएंगे चमक जाएगा आपके चेहरा आपकी स्कीन एकदम bright हो जाएगी बहुत अच्छा face pack है friends बिलकुल natural है और आपकी स्कीन problem को जल्द ही कतम करने वाला है तो आप इसके इस्तेमार जरूर करिए चले मैं बताती हूँ इसे कैसे बनाना है चैनल को subscribe जरूर कर लिजिए सबसे पहले इसे बनाने के लिए मैं यहाँ पर लूँगी fit curry और मैंने इसका powder बना के रखा हुआ है अब मैं यह powder इसमें आदा चम्मच लूँगी फिट करी चाहिए रेड हो या वाइट हो इससे कोई फरक नी परता क्योंकि बस हमें fit curry powder यूज करना है इसमें तो मैं यहाँ पर आदा चम्मच लूँगी fit curry भी फिट करी में एंटी बैक्टरियल और skin bleaching properties होती है जो इसकिन पर infection को होने से बचाती है और दाग दब्बो का टने में एल्प करती है और फिर देखे मैं यहाँ पर लूँगी एक चम्मच मुलाटी पाउडर फ्रेंट्स मुलाटी पाउडर सियत के साथ साथ इसकिन के लिए वोत्फादे मन्द है यह सियत में गले के ख्रांस दर्द और मोटा पादी समस्चाओ को तो दूर करने में एल्प करता ही है पर इसकिन पर अगर हाइपर पिंग्मेंटेशन है डाग स्पोर्ट है ब्लीमिस है इन सब को कतम करता है और तुछा में जो मैलिलीन जो होता है उसे रिमूव करता है जो जाईया और दाग दबो का मुख्यकरन बनता है मुलाटी में एंटियोक्षिडेंट और एंटिबाटिक गुन होते है और अगर तो अच्छा पर कोई इंफेक्शन हुआ है तो उसे भी ठीक करता है इसकिन से काला पंदूर करके इसकिन में नमी देकर इसकिन को ग्लोइंग लाइट और ब्राइट बनाने में एल्प करता है इसके बाद मैं लोगिया पर आदा चमच मुलतानी पाउडर मुलतानी मिट्टी भी फ्रेंट इसकिन को डिटोक्स करने के साथ-साथ एक्सेस ओल को अटाने में एल्प करती है धूल मिट्टी पाउडर दूशन के कारण चैरागर डल सा पड़ गया है बेजान सा हो गया है तो मुलतानी मिट्टी उसे साफ करके इसकिन पर एक निखार लाती है और दाग दबे जाईया है इन सब को भी कतम करती है इसकिन को साफ करती है क्योंकि मुलतानी मिट्टी में शोडिया मैगनीशियम कैल्शियम जैसे तत्व होते हैं जो तुछा को एक नेचुरल क्लिंजर पर काम करते हैं इसकिन को साफ करके इसकिन को लाइट और ब्राइट बिनाने में एल्प करते हैं इसके बाद मैं लोगिया पर शायद आदा चमच और शायद भी फ्रेंड्स इसकिन के लिए बहुत अच्छी चीज है इसमें बहुत सारे उसदिये गुन होते हैं यह इसकिन पर नमी देकर दूप की वज़े से अगर टैन हुई है उसे दूर करता है इसकिन में नमी को देता है और चैरे पर कील मुह से हैं उन्हें खतम करता है ओपन पोर्स की समच्चा है उसे भी खतम करता है अंदर से जाकर साब करता है इसकिन को ड्राइ सकिन को ब्लैम बनाता है क्योंकि शायद में कुछ ऐसे गुन होते हैं Healing Properties होती हैं जो Antibacterial भी गुन होते हैं जो तुछा के लिए अच्छे हैं Pimple, Blackerts, Daug, Dabbe Skin की Dressness इन सब को खतम करते हैं और फिर मैं लूँगी यहां पर गुलाब जल गुलाब जल में इसमें आड़ कर दूँगी जिसमें यह किमारा स्मूथ सपेष्ट बन करते हैं यार हो जाए इसमें इतने गुलाब जल डालूँगी मैं जिसमें अच्छी तरह से मिक्स हो जाए गुलाब जल तो Skin के लिए वरदान से कम नहीं है क्योंकि यह skin पर कील मौसों खतम करता है तो अच्छा मिन नमी देता है इसkin पर अगर सूजने उसे कम करता है जूर्यों को कम करता है संबन को कम करता है डाक सरकल को खतम करता है चैरे पर एक निखार लेकर आता है चेरे पर एक चमक लेकर आता है गुलाब जल क्योंकि गुलाब जल में एंटी ओक्षिजेंट जादा होते हैं ये एक टोनर के रूप में भी काम करता है और ये एक मोस्चराजर के रूप में भी काम करता है skin पर और इसके बाद देखे के friends मैं इसे अच्छी तरह से mix कर लूगी और friends यह हमारा बहुत अच्छा natural सा chemical free है हमारा face pack बन कर तेयार होगा जो हमारी skin पर अंदर से work करेगा screen problem को खतम करेगा उन्हें जड़ से खतम करेगा बिल्कुल नैचुरल है, कैमिकल फ्री है बहुत ही प्यारा सक ग्लो लाएगा आपके चाहरे पर दाग दबो से फ्री बनाएगा आपकी स्किन को आपकी स्किन पर निखार लाएगा तो आप इसे अपने चाहरे पर ऐसे लगाईएगा देखे, जैसे मैं बापको आथ पर लगा के दिखाऊंगी ये स्किन लाइटनिंग फेस पैक इसमें जो फिट करी है, वो आपकी स्किन से जूर्यां कम करेगी आपकी स्किन को टाइट करेगी और मुलाटी पाउडर जो है, वो आपकी स्किन से दाग दब्बे अटाएगा और आपकी स्किन पर निखार लाएगा पिमपा लेकर ने कि जितनी समस्या हैं, जहाईएंग समस्या हैं उन्हें खतम करेगा, जो अपना सैद है इसमें सैद रिंकल की समस्या हो खतम करेगा मुस्चुराइज करेगा तो चको और जो अपनी मुलतानी मिट्टी है वो स्किन को वाइट और ब्राइट बनाने में अल्प करेगी, बहुत अच्छा फेस्पैक है फ्रेंस ये, तो आपकी सिस्तेमाल जरूर करना शुरू कर दीजिया आद से बिलकुल देशी चीज हैं इसमिसारी, आपकी स्किन की प्रोब्लम पर जड से वर्क करेंगी, उन्हें खतम करेंगी तो देखे, दस मिंट के बाद मैं आपको अपना एंडबोस करके दिखाऊंगे अभी आप भी दस मिंट के बाद अपना चैरा दो सकते हैं बहुत अच्छा सा प्यारा सा ग्लो आएगा आपके चैरे पर अलगी चमक आएगी, अलगी निखार आएगा और सब पूछेंगे कि भईया क्या लगा रहे हो आप और देखे मेरे आद का कलर कितना निखर क्या है और कितना प्यारा सा ग्लो आएगा मेरे हाथ पर अभी मैं आपको बताऊंगी इसके बाद क्या करना है थोड़ा सा एलविर जेल लीजिए या थोड़ा सा मोस्चुराजर लीजिए जरूर लगाईएगा क्योंकि इसमें मैंने फिटकरी का यूज किया है और फिटकरी थोड़ा सा ड्राई कर देती है स्कीन को तो फ्रेंड्स जरूर लगाईएगा भूलिएगा मत थोड़ा सी स्कीन ड्राई हो जाएगी तो जरूर जरूरी है तब देखेगा आप अपने फेस का कलर कितनी मुलायम कितनी ग्लोइंग स्कीन होगी आपकी तो आप इसका इस्तिमाल अपते में दो या तीन बार कर सकते हैं यह ओली स्कीन टाइप है और यह दोनोंगी चीजिजे आपको जरूर करनी है तब भी आपकी स्कीन पर अचछे से वरक होगा आपकी स्कीन एकदम चमकदार बनेगी सारी स्किन की बड़ से पसारी प्रोबलम खतम होंगे आपकी तो आप इसे जरू इस्तेमाल करिएगा केमिकल फिरी है बहुत अच्छा फेश पैक है ओल स्किन टाइप है तो इसे जरू लगाईएगा फ्रेंड्स तो वीडियो अच्छी लगी हो लाइक करे चैनल को सब्सक्राइब करे थेंक यू सो मच